इस टाइम मैं LoC Poonch में हूँ और ज़ियारत बाबा जी के आया हुआ था, मीरा बख्श जी के। वापसी में एक छोटी बिटिया मिली है, थर्ड क्लास में पढ़ती है। आओ इससे बात करते हैं। क्या नाम क्या है आपका?
Rabia Kausar.
अच्छा राबिया, अ, कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
थर्ड।
थर्ड में।
जी।
क्या बनना है, क्या सोचा है, क्या बनना बड़े होके?
टीचर।
टीचर?
जी।
वेरी गुड, टीचर बनना जी इस राबिया ने। क्यों बनना है टीचर? क्या करते हैं टीचर?
पढ़ाते हैं।
पढ़ाते हैं। तो इसका मतलब पढ़ाना ना अपने बच्चों को।
जी।
वेरी गुड। फिर बच्चों को पढ़ा के डॉक्टर बनाओ, टीचर बनाओ, इंजीनियर बनाओ, है ना?
जी।
अच्छा, तो क्या खा क्या रहे हो? सेंटर फ्रेश पसंद है?
जी।
Centre fresh?
जी।
Very good, very good. अच्छा, यहाँ पर आपका गांव में सब कुछ, आपको पढ़ाई शढ़ाई में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आती?
नहीं।
पक्का?
पक्का।
कितनी दूर है स्कूल आपका यहाँ से?
बहुत नीचे है।
नीचे? पैदल कितना जाते हो?
जी। थोड़ा सा ही जाते हैं।
थोड़ा सा ही?
जी।
ज़्यादा पैदल तो नहीं चलते हो?
नहीं।
ठीक है, वेरी गुड। तो और कौन कौन है आपके घर पे?
मम्मी, पापा, भाई बहन बस।
मम्मी, पापा, भाई और बहन। तो वो भाई बहन छोटे हैं आपसे कि बड़े हैं?
दो बड़े हैं तो दो छोटे।
अच्छा, वेरी गुड। वो क्या करते हैं?
वो भी स्कूल ही जाते हैं।
स्कूल जाते हैं? कौन कौन सी क्लास में?
एक है UKG में और एक है नाइन्थ में, तो एक है LKG में, तो दूसरी है पाँचवीं में।
वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। और पापा क्या करते हैं आपके?
पापा इधर दुकान चलाते हैं।
दुकान किस चीज़ की?
इधर ही बस।
अच्छा, इधर ही दुकान चलाते हैं। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। तो आपका यहाँ पर जब ठंड होती है, सर्दी कितनी पड़ती है, बर्फ़ पड़ती है?
जी।
बर्फ़ पड़ती है?
जी।
और यहाँ पर वो गोली शोली भी चलती है पाकिस्तान की?
जी।
कब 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 हुए फायरिंग होती है?
दो दिन पहले हुई।
हुई थी?
जी।
फिर क्या करते हो आप? कमरे में घुस जाते हो?
जी।
<laughs> डर लगता है?
जी।
डर लगता है फायरिंग की?
जी।
बहुत ज़ोर ज़ोर से आवाज़ आती होगी?
जी।
आती है आवाज़?
जी।
अच्छा, तो ये मुझे बताओ कि जब फायरिंग होती है तो फिर आप लोग कितना डर लगता है, और पढ़ाई शढ़ाई करते हो फिर उस टाइम? स्कूल जाते हो?
जी।
स्कूल जाते हो?
जी।
स्कूल तो नहीं बंद होते?
नहीं।
चलो, वेरी गुड, ठीक है। कोई गाना शाना आता है?
नहीं।
नहीं आता?
नहीं।
गाना नहीं सुनाती हो?
नहीं।
कोई भी नहीं आता? कोई इधर का अपना पहाड़ी गाना?
ना।
नहीं आता? चलो ठीक है, thank you. Thank you. ये छोटी बिटिया थी, थर्ड क्लास में पढ़ती है, Rabia Koser, जिसके साथ मैंने बातचीत की। और हम आए हुए हैं ज़ियारत पीर बाबा मीरा बख्श जी की, वहाँ पर ये बच्ची मिली। देखते रहें JK media. LoC Poonch से ये मेरी रिपोर्ट। आशीष कोहली, JK media के लिए धन्यवाद। जय हिंद।